युक्रेन युद्ध में जलन्सकी की सेना को पठखनी देने के लिए रूसी सेना नएने पैत्रे अपना रही है अब रूस ने युक्रेनी फाइटर जेट्स को तबाह करने के लिए एक ऐसा तरीका खोज निकाला है जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे यहां तक कि युक्रेनी सेना को भी समझ नहीं आ रहा कि वो रूस की इस तरकीब का कैसे जवाब दे दरसल रूस के नए लैंसेट 3 ड्रोन ने नीप्रो पैत्रोसक इलाके में युक्रेनी एरफोर्स के एरबेस पर खड़े एक मेग 29 लडाकु विमान को तबाह कर दिया और इस पूरी घटना का एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें ये साफ दिख रहा है कि कैसे इरान का बनाया हुआ ये ड्रोन एरबेस पर खड़े विमान के उपर आकर उससे टकरा जाता है जिसके बाद एक बड़ा धमाका होता है और इसके बाद रूसी रक्षा मंत्राले भी इस बात की तस्दीक कर देता है कि रूसी एरोस्पेस फोर्स ने युक्रेनी एरफोर्स के एक मिग 29 फाइटर जेट को एरबेस पर ही मिट्टी में मिला दिया है माना जा रहा है कि ये हमला 24 से 25 सितंबर 2023 के बीच हुआ है हाला कि कुछ टेलेग्राम पोस्ट में ये भी दावा किया जा रहा है कि रूसी सेना ने ये ड्रोन रात के अंधेरे में भेजा था ताकि युक्रेनी सेना इसे इंटरसेप्ट ना कर पाए ठीक इसी तरह से रूस ने पहले भी डॉलगिनेच सेवो एर बेस पर खड़े युक्रेन के दो फाइटर जेट्स को ड्रोन से नेस्तो नाबूत कर दिया था और इसी वजह से ये अनुमान लगाया जा रहा था कि युक्रेनी सेना डॉलगिनेच सेवो एर बेस से अपने फाइटर जेट्स को पस्चिम या मध्ध युक्रेन में गहराई तक ले जा सकती है क्योंकि ये एर फील्ड युद के मैदान से महज 65 किलोमीटर की दूरी पर है और जिस ड्रोन का इस्तेमाल रूसी सेना ने युक्रेनी फाइटर जेट्स को उड़ाने में किया है उस नए लैंसेट 3 वेरियंट की रेंज अब 40 किलोमीटर से ज्यादा हो चुकी है यानि कि फ्रेंट लाइन से रूसी सेना आसानी से इस इलाके में युक्रेनी फाइटर जेट्स को एर बेस पर ही उड़ा सकती है हाला कि ये पहली बार नहीं है जब रूस ने युक्रेनी सेना को चक्मा देते हुए इस तरह का अटेक किया हो इससे पहले 19 सितंबर 2023 को भी रूसी सेना ने इसी इलाके के दॉलगिनेट से वो एर बेस पर एक ऐसा ही ड्रोन अटेक किया था उस वक्त एक ड्रोन ने मेग 29 को टककर मार दी थी और पिछले साल 12 से 13 अक्टूबर के बीच भी युक्रेनी एर फोर्स के मेग 29 ने एक शहीद 136 ड्रोन को मार गिराने की कोशिश की थी लेकिन ड्रोन में धमाके की वज़ा से विमान खुद नीचे आ गया था लेकिन युक्रेन का पाइलेट अपनी जान बचाने में काम्याब रहा था हाला कि युक्रेनी सेना ने इस प्लेन क्रैश के पीछे एक अग्यात तकनीकी खराबी का हवाला दिया था